मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़िताम कर्मबंधनैः। नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य प्रमोद उपाध्याय आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सभी के समक्ष आज मैं उपस्थित हूँ जिस कार्यक्रम को लेके, वह कार्यक्रम भी बड़ा ही रोचक है या बहुत सारे लोग हमारे यहाँ आते हैं और प्रश्न पूछते हैं कि क्या शिवलिंग घर में रखना चाहिए या फिर नहीं। शिवलिंग का पूजन का विधान क्या है, शिवलिंग अगर घर में रखते हैं तो उसको किस तरीके से रखना चाहिए या किस दिशा में रखना चाहिए, शास्त्र क्या कहता है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि शिव पुराण में वर्णन है कि शिवलिंग को घर में नहीं रखना चाहिए, शास्त्र कहता है ऐसा। लेकिन बहुत सारे लोग जो कि भगवान शिव के भक्त होते हैं या भगवान शिव के पूजन में बहुत मन लगता है, दिल से भगवान को प्रसन्न करना चाहते हैं, वैसे भी भगवान भोलेनाथ सबसे अधिक प्रसन्न होते हैं और सबसे जल्दी भी। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे चाहते हैं कि भगवान शिव की उपासना को करके और कम समय में अधिक पुण्य प्रदान, यानी कि माफ़ कीजिएगा कि पुण्य प्राप्त किया जा सके और अपने जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ मिले, इसलिए भगवान शिव की उपासना करना चाहते हैं और शिवलिंग को घर में स्थापित करना चाहते हैं। उसके कुछ नियम है। शास्त्र कहता है कि शिवलिंग यदि आप घर में रखना भी चाहते हैं तो उसके लिए सर्वप्रथम आपको जान लेना आवश्यक है कि शिवलिंग कितना बड़ा होना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों के यहाँ जाइए तो देखें, देख, देखने को मिलता है कि शिवलिंग का जो आकार है वह बड़ा होता है। तो शिवलिंग ध्यान रहे कि बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर आप रखना भी चाहते हैं तो उसके नियम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके के हैं। नियम में सतर्कता बरतना आपके लिए बहुत आवश्यक रहेगा, अन्यथा जिस कार्य की सिद्धि के लिए आप भगवान शिव के लिंग को <clears throat> घर में स्थापित करना चाहते हैं, जिस पुण्य की प्राप्ति के लिए घर में स्थापित करना चाहते हैं, कहीं आप दोष के भागी तो नहीं बन रहे हैं। इस बात का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता है। इसलिए शिवलिंग के बारे में शिव पुराण में वर्णन है कि अंगूठे के बराबर यानी कि ऊपर का जो भाग है इतना ही बड़ा शिवलिंग रखना चाहिए, इससे अधिक बड़ा शिवलिंग घर में नहीं रखना चाहिए, अन्यथा अनिष्ट होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। आपके जीवन में कला होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, घर में क्लेश की स्थिति बन जाती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं समस्याएं आ सकती है। इसलिए संभल कर चलने की आवश्यकता रहेगी। यहाँ पे तो शिवलिंग को आपको ध्यान रखते हुए छोटा सा ही शिवलिंग घर में रखें और शिवलिंग की जो दिशा है वह उत्तर दिशा होनी चाहिए। उत्तर दिशा में शिवलिंग स्थापित करें और ये ध्यान रहे कि शिवलिंग जब भी स्थापित करते हैं, संभव हो या हर संभव प्रयास इस तरीके का हो कि प्रतिदिन भगवान शिव के लिंग पर अभिषेक करें।
और अभिषेक करने के बाद शिवलिंग को कभी भी सूना नहीं छोड़ना चाहिए, अर्थात शिवलिंग के ऊपर पुष्प या बिल्वपत्र हमेशा अवश्य चढ़ा कर रखें, अन्यथा उससे भी आपके जीवन में कई सारी समस्याएं आ सकती है, ऐसा शास्त्र कहता है। उसके अलावा शिवलिंग को रखते समय इस बात का विशेष ख्याल रखें कि शिवलिंग ऐसे ही ना रखें कि पात्र, किसी पात्र के अंदर रखें, लेकिन वह पात्र स्टील का नहीं होना चाहिए, वह पात्र कांसे का हो तो सबसे सुंदर है। और शिवलिंग को रखते समय इस बात का विशेष ख्याल रखें कि शिवलिंग की जो दिशा है, जो जल गिरने की दिशा है, वह उत्तर की तरफ ही होनी चाहिए। किसी और दिशा में अगर जल गिरता है, जलहरी किसी और दिशा में होता है, तो उससे अनिष्ट होने की जो स्थिति है वह काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। इसलिए इस बात का विशेष ख्याल रखते हुए भगवान शिव के लिंग को घर में रखें तो विशेष पूजन विधिवत करें और नित्य निरंतर भगवान का अभिषेक करते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ें। और साथ ही साथ में इस बात का विशेष ख्याल रखें कि आप जब भी कहीं घर से बाहर जाते हैं तो शिवलिंग को या तो साथ में लेकर जाइए या फिर कोई ऐसा व्यक्ति हो जो प्रतिदिन अभिषेक कर सकते कर सकते हैं, उनको वह शिवलिंग आप दे सकते हैं ताकि नित्य निरंतर भगवान शिव के ऊपर जल अर्पित होता रहे। तो इस तरीके से शिवलिंग के बारे में मैंने आप सभी को जानकारी प्रदान किया। मुझे आशा है कि आपको यह मेरा कार्यक्रम पसंद आया होगा। मित्रों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। अपने व्यक्तिगत जीवन में किसी समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है और उस समस्या का समाधान आपको नहीं मिल पा रहा है, या फिर आप अपने जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, उसके लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। कुछ प्रश्न आप व्हाट्सएप या फिर कमेंट के माध्यम से भी पूछकर उसका उत्तर प्राप्त कर सकते हैं या फिर उस समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।